मध्य प्रदेश के rewa जिले में तेज रफ्तार वाहनों की वजह से आए दिन सड़क दुर्घटनाएँ देखने को मिल रहा है। rewa जिले में तेज रफ्तार वाहनों की वजह से सड़क दुर्घटनाओं का आंकड़ा दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जा रहा है। इसी सिलसिले में rewa जिले के गढ़ थाना क्षेत्र अंतर्गत घूमा कटरा बाईपास पर बुधवार और गुरुवार की रात तकरीबन एक बजे एक ट्रक और सफारी के बीच भिड़ंत हो गई, जिसमें एक युवक की जान चली गई। बताया जा रहा है कि मृतक गुनी पांडे जो कि एक ढाबा संचालक हैं और वह किसी कार्य से बाहर गए हुए थे और वापस अपने घर जा रहे थे। इसी दौरान घूमा कटरा बाईपास पर एक ट्रक से उनकी सफारी की भिड़ंत हो गई, जिसमें घटना स्थल पर ही गुनी पांडे की मौत हो गई। वहीं सफारी में मौजूद एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे उपचार के लिए संजय गांधी अस्पताल ले जाया गया है। वहीं जैसे ही इस बात की जानकारी पुलिस को हुई तो पुलिस भी घटना स्थल पर पहुंची और घायल व्यक्ति को उपचार के लिए संजय गांधी अस्पताल भेज दिया गया। वहीं मृतक का पोस्टमार्टम करवा दिया गया है और सब परिजनों को सौंप दिया गया है। जिस तरह से rewa जिले में आए दिन सड़क दुर्घटनाएं देखने को मिल रही हैं, कहीं ना कहीं ये चिंता का विषय बना हुआ है। कभी बस की टक्कर हो जाती है, कभी बस का ब्रेक फेल हो जाता है, कभी बस अनियंत्रित होकर इधर-उधर चली जाती है, कभी ट्रक भिड़ जाता है। लगातार rewa जिले में जिस तरह से सड़क दुर्घटनाओं का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है, कहीं ना कहीं ये चिंता का विषय बना हुआ है।